तो दोस्तों, देश के अंदर एक नया पंगा, एक चित्र जिसके अंदर दिखाया जाता है कि भारतीय समाज या हिंदू समाज जो है वो पूरे साल बलात्कार करता रहता है और उसके बाद नौ दिन तक देवी की पूजा करता है और इस चित्र को शेयर किया जाता है एमिनेंट लोगों के द्वारा। क्या ये सही है? क्या हिंदू समाज या भारतीय समाज को बलात्कारी दिखाना सही है? पर्दे के पीछे के कारण दिखाएंगे आपको कि ऐसा क्यों किया जाता है। दम घोटने वाले कारण हो सकते हैं ये। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए आज की ताज़ा खबर। पोस्ट में आगे जाने से पहले एक अनाउंसमेंट, AKTK अपने मर्चेंडाइज ले आया है भोकाल फैक्ट्री डॉट कॉम के नाम से। जो टी शर्ट मैंने पहनी हुई है वो आप भी ले सकते हैं पंद्रह परसेंट डिस्काउंट पर, जिसका सारा जो डिटेल है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं दे रहा हूं। तो दोस्तों, कोई फेस्टिवल चल रहा हो और उस पर तंज ना कसा जाए, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो deepika singh rajawat जो कि खुद को कठुआ गैंग रेप केस की वकील बताती हैं, लेकिन सौ में से सिर्फ दो ही हियरिंग में जाती हैं उस केस के लिए, वो यौन शोषण को याद करती हैं महिलाओं के ऊपर Navratri के मौके पर, और एक ऐसा चित्र शेयर करती हैं अपने ट्विटर अकाउंट पर जिसके ऊपर लिखा होता है विडंबना। क्या मतलब है इस कार्टून का? तो जी इसके दो मेन मतलब निकाले जा रहे हैं। पहला ये कि भारतीय समाज जो है वो पूरे साल तो बलात्कार में बिजी रहता है और नौ दिन जो है वो देवी की पूजा करता है। दूसरा मतलब इसका ये निकाला जा रहा है कि हिंदू समाज जो है वो नौ दिन देवी की पूजा करता है, बाकी सारा साल बलात्कार करता है। इसका एक तीसरा मतलब भी हो सकता है कि जो बलात्कारी है वो नौ दिन तक देवी की पूजा करता है, बाकी पूरा साल बलात्कार करता है। लेकिन इनका ट्रैक रिकॉर्ड देख करना ऐसा लगता नहीं है। दूसरी तरफ जो क्वेश्चन है वो यूनिफॉर्मिटी का भी आ जाता है। ईद पर बहन का ट्वीट देखिए और Navratra पर देखिए, लेकिन ये जो तंज है ना, ये त्यौहार दर त्यौहार कसे जाते हैं, वो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। लेकिन अब ये देखना पड़ेगा कि जो बातें इन चित्रों के जरिए कही जा रही हैं वो सही भी हैं नहीं, और उसके लिए तो हमें डेटा देखना पड़ेगा। पहली बात, भारतीय पूरे साल बलात्कार करते हैं और नौ दिन जो है वो देवी की पूजा करते हैं। तो आपकी स्क्रीन पर सबसे ज्यादा रेप रेट वाले दस देश आपके सामने हैं स्क्रीन पर। तो दुनिया में सबसे ज्यादा रेप जो हैं वो साउथ अफ्रीका में एक सौ बत्तीस रेप्स पर वन लाख women हो रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया में अट्ठाईस रेप्स पर वन लाख women हो रहे हैं। यूएसए में सत्ताईस पॉइंट तीन ज़ीरो पर वन लाख women, न्यूजीलैंड में पच्चीस और साउथ कोरिया में चौदह रेप्स पर वन लाख women हो रहे हैं। भारत के अंदर एक पॉइंट आठ ज़ीरो है ये रेट, यानी कि प्रति एक लाख महिलाओं में से दो से भी कम महिलाओं के साथ बलात्कार हो रहा है। यूएस के अंदर जो ये रेट है वो अट्ठाईस है। ये जो पूरा डेटा है इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, लेकिन इस डेटा के अनुसार अगर हम देखें तो एक सौ अठारह यानी कि एक सौ अठारह देशों की इस लिस्ट के अंदर भारत का जो नंबर आता है वो चौरानवे आता है रेप रेट के अकॉर्डिंग। और अगर इस रेप रेट को अगर हम मैप के ऊपर लगाएं तो Bharat one of the safest nations है इस रेट में। लेकिन भाई अब अगला तर्क ये आ जाता है कि जो ये मैंने आपको लिस्ट दिखाई है ये रिपोर्टेड रेट ऑफ क्राइम है, यानी कि जो सेक्सुअल क्राइम्स रिपोर्ट किए गए हैं। लेकिन भारत में तो मैक्सिमम इस प्रकार के क्राइम जो हैं वो अनरिपोर्टेड रहते हैं।
ये बात सच है, लेकिन इसके अंदर एक बहुत बड़ा लूप होल है, आपका मुंह फटा का फटा रह सकता है, तो ध्यान रखिएगा। अगर हम अनरिपोर्टेड रेप्स या सेक्सुअल क्राइम्स की बात करें तो US के डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस की रिपोर्ट मैं आपको दिखा रहा हूं, 95 से 2013 तक एक स्टडी की गई है और पाया गया है कि स्टूडेंट्स पर होने वाले जो रेप या सेक्सुअल क्राइम्स हैं उसमें से 80% जो होते हैं वो अनरिपोर्टेड रहते हैं और नॉन स्टूडेंट्स पे होने वाले सेक्सुअल क्राइम्स या रेप केसेस जो होते हैं वो 70% करीब तक अनरिपोर्टेड रहते हैं। भारत में अंडर रिपोर्टिंग या फिर अनरिपोर्टेड सेक्सुअल क्राइम्स का ये जो रेट है वो 85.2% है, यानी कि इतना परसेंटेज जो है वो सेक्सुअल क्राइम रिपोर्ट नहीं किया जाता है अगर हम मैरिटल सेक्सुअल वायलेंस को एक्सक्लूड कर दें तो। यानी कि यहां से हम ये बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि US के अंदर भी अनरिपोर्टेड सेक्सुअल क्राइम्स हैं और भारत के अंदर भी अनरिपोर्टेड सेक्सुअल क्राइम्स हैं। उसके बावजूद US के अंदर 28 सेक्स क्राइम्स जो हैं वो विमेन के अगेंस्ट हो रहे हैं पर 1 लाख विमेन, और भारत में जो रेट है वो 2 से भी कम है। भारत में महिलाओं की और बहुत सारी समस्याएं हैं, लेकिन यहाँ पर बात हम सेक्सुअल वायलेंस की कर रहे हैं, तो इस चीज़ में एटलीस्ट भारत काफ़ी सेफ है अगर दुनिया से हम कंपैरिजन करें। लेकिन प्रोपेगेंडा कुछ इस प्रकार की हेडलाइन से पूरी दुनिया के अंदर भारत के अगेंस्ट चलाया जाता है। बहुत सिंपल तरीका है, एक सिलेक्टिव रेप केस उठाओ, पूरी दुनिया में उसके खिलाफ हेडलाइंस बनाओ और रेप पॉलिटिक्स करो। लेकिन मेरा सवाल ये है कि अमेरिका में हो रहे किसी बलात्कार का जो भयानक स्वरूप है वो भारत में हो रहे किसी बलात्कार के भयानक स्वरूप से कम कैसे है? वहीं अगर हम कन्विक्शन रेट की बात करें तो भारत में हर 100 में से 28 यानी कि 28 रेपिस्ट जो हैं उनको सज़ा हो जाती है, कन्विक्ट कर दिया जाता है। दूसरी तरफ US में ये जो रेट है ये 1% से भी कम है, यानी कि 100 में से एक को भी वो ढंग से सजा नहीं करवा पाते। लेकिन अब इस कार्टून के ना दूसरे मतलब पर आते हैं जो निकाला जा रहा है, यानी कि हिंदू समाज जो है वो सिर्फ 9 दिन Navratra ओं में देवी की पूजा करता है, बाकी पूरा टाइम जो है वो बलात्कार में बिजी रहता है। तो ये लोग ना हमें क्राइम रेट को भी रिलीजन की नज़र से देखने पर मजबूर कर रहे हैं। तो जी एनसीआरबी के डेटा के अनुसार 21% ट्रायल्स जो हैं वो इस देश के अंदर मुस्लिम समाज के ऊपर चल रहे हैं, जबकि उनकी जो पॉपुलेशन परसेंटेज है वो 14.2% ऑफ द पॉपुलेशन बताई जाती है। लेकिन ट्रायल्स जो हैं देश के अंदर वो 21% मुस्लिम समाज के ऊपर चल रहे हैं। महाराष्ट्र में 11.5% पॉपुलेशन है, पर इस स्टेट में जितने भी ट्रायल्स यानी केस चल रहे हैं क्राइम के अनुसार वो 30% मुस्लिम व्यक्ति पर चल रहे हैं। वेस्ट बंगाल, गुजरात और राजस्थान में भी अपनी पॉपुलेशन परसेंटेज से डबल परसेंटेज जेल में बैठी हुई है, यानी कि बंगाल में 27% पॉपुलेशन है, 14% कैदी जो हैं वो मुस्लिम समाज से हैं। अभी जो डेटा मैंने आपको बताया है ये क्राइम का है, सेक्सुअल क्राइम का नहीं है। यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है इस प्रकार का कोई डेटा रिलीज नहीं करती जिसमें सेक्सुअल क्राइम को हम रिलीजन के तौर पर हम डिस्क्राइब कर पाएं। तो अगर उसी डेटा को मानक मानकर ये सेक्सुअल क्राइम में भी अप्लाई किया जाए तो हम इस निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि हिंदू समाज जो है वो अपनी पॉपुलेशन परसेंटेज से कम ये काम कर रहा है। लेकिन फिर भी इन लोगों को कार्टून छापना और उसको इतना मास शेयर करना बहुत ज़रूरी था कि देश के अंदर जो है अव्यवस्था का माहौल बनने लगे। लेकिन ये सिंगल आउट इंसिडेंट नहीं है। कांग्रेस पार्टी के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है ये एक, उसका ट्वीट आप देख लीजिए किस प्रकार से अटैक किया जा रहा है। किस पर अटैक किया जा रहा है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये मेरे को लगता है कि बीजेपी पर अटैक किया गया है, लेकिन इसके लिए एक हिंदू फेस्टिवल का सहारा लेने की क्या ज़रूरत थी? और ये काम ना रोज़ हो रहे हैं, पता है क्यों? रीज़न इज़ वेरी सिंपल, ये ऑलमोस्ट हर फेस्टिवल पर ऐसा किया जाता है। किसी भी फेस्टिवल को रिडिक्यूल करना, इवन जो स्पर्म होता है उसको भी हिंदू स्पर्म बोल देना और ये विश्वास कर लेना कि जो वाटर बैलून होता है होली का उसको स्पर्म से भरा जा सकता है, सीमन से भरा जा सकता है। रीज़न सिंपल है, प्रोपेगेंडा फैलाना है, पर ऐसा करके उन्हें क्या मिलता है वो नहीं पता। तो यहाँ से ये निष्कर्ष हम लोग निकाल सकते हैं कि ना तो भारतीय as a community sexual crimes में इस प्रकार से लिप्त हैं कि इस प्रकार से चित्रण किया जाए, ना ही Hindu community as a community जो है वो इस प्रकार के कार्यों में लिप्त है जो इस प्रकार का चित्रण किया जाए। फिर क्यों किया जाता है? रीजन को सिर्फ समझा जा सकता है। भारत की अपीजमेंट पॉलिटिक्स, जहां पर एक पर्टिकुलर समाज को ऑलमोस्ट हर पॉलिटिकल पार्टी अपने पॉलिटिकल फायदों के लिए लुभाती रही, अपीज करती रही, उन्हें शिक्षा नहीं दी, उन्हें गरीबी गिफ्ट में दी, साथ में अपना वोट बैंक भी बनाए रखा। ये जितने भी लोग इस प्रकार के बयान देते हैं ना, ये उसी वोट बैंक पॉलिटिक्स के छोटे-छोटे से टूल्स हैं जिन्हें अपने कुछ-कुछ निहित स्वार्थ होते हैं, निज फायदे मिलते रहते हैं इस प्रकार का नैरेटिव क्रिएट करके। नुकसान में सिर्फ वही लोग जाते हैं जिनकी ये लोग सोचने की ताकत छीन लेते हैं इस प्रकार का जहर पिला पिला कर। अब कब तक ये प्रोपेगेंडा चलने वाला है ये तो मैं नहीं जानता, मैं तो काफ़ी भोला आदमी हूँ, लेकिन आपको पता होगा तो हम आप हमें कमेंट करके इस बारे में बताइए कि ये प्रोपेगेंडा कब तक चलने वाला है। साथ ही साथ CHATRAPATI SHIVAJI MAHARAJ की ये तूफानी टी शर्ट्स अवेलेबल है भोकाल फैक्ट्री डॉट कॉम पर, जिसकी सारी डिटेल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूं। अगले 24 घंटे तक 15% का डिस्काउंट है। डिस्काउंट कोड जो है वो है DEVI, यानी देवी, सारे कैपिटल लेटर्स में। सोचिए जब मैं इतना जबरदस्त लग रहा हूं तो आप कितने अच्छे लगेंगे। आप हमें सपोर्ट भी कर सकते हैं पेट्रियन डॉट कॉम के थ्रू या फिर ज्वाइन बटन के थ्रू। सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन या फिर पिन कमेंट के अंदर मैं दे रहा हूं। आप देख रहे हैं आज की ताज़ा खबर। जय हिंद, जय भारत।